इडी किसा बदलते भारत की शाद नमस्कार आप देख रहे हैं दूर दोशन किसान मंडी खबर में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हून चुसिंग अगले आदे घंटे के दोरान हम आपको बताएंगे किस कृशी जिन्स के भाव में आई तेजी किस में आई मंडी साथ ही जानेंगे आगे किस ओड जा सकता है वाज़ार आज हम खासतार से बात करेंगे जुआर चनाग गेहु अरंडी लहसुन और कपास की इसके अलाव भी कई और जिन्सों के भाव आप मंडे खबर में जान सकेंगे लेकिन सबसे पहले नज़ डालते हैं आज की सुर्खें अपर गेहों के निर्यात में हुआ बंपर इजाफा इस साल हो सकती है गेहों की रिकॉर्ड पैदावार बुलिटन के शुरुआत करते हैं आज की खास खबर से देश से होने वाले गेहों के निर्यात में बीते दो महीने के दोरान बंपर इजाफा हुआ है एपिडा के ओर से जारी ताजा आंकडो के नुसार गेहों का निर्यात 6 लाक टन के पार पहुँच किया है जो बीते साल के मुकाबले कई गुना ज्यादा है वह इस साल देश में गेहों की रिकॉर्ड पैदावार होने का नुमान जताया गया है घरेल उस्तर पर साल 2020-21 में गेहों की रिकॉर्ड पैदावार हो सकती है जिसका असर कृशी उपजमंडियों में गेहों के भाव पर देखने को मिल सकता है क्रशिम अंत्राले के ओर से जारी चौथे अग्रिम अनुमान के अनुसार साल 2020-21 के दोरान देश में गेहु की कुल रिकॉर्ड पैदावार 109.52 मिलियन टन होने का अनुमान लगाया गया है ये 110.42 मिलियन टन उसत उत्पादन की तुल्ला में 9.10 मिलियन टन अधिक है गेहु के निर्याद की बात करें तो देश से होने वाले गेहु के निर्याद में लगातार इजाफा हो रहा है इस साल देश से होने वाला गेहु का निर्याद पिछले साल के मुकाबले कई गुना बढ़हा है साल 2020-21 में अप्रेल से मई महिने के दौरान देश से गेहू का कुल निर्याथ 5,68,000 तन बढ़कर 6,43,000 तन के पार पहुच गया है जो भी ते साल की समान अफदी के दौरान निर्याथ महज 74,313 तन का ही हुआ था फिलाल कृशी उपज मंडियों में इन दिनों गेहू की आवक सामाने बनी हुई है भाव पर नज़र डाले तो एक माकनेट के नुसार गुजराग की मेघराज मंडी में 27 अगस्त को लोकवान गेहू का भाव रहा 1700 रुपए 28 अगस्त को इसके भाव में कोई बदलाब नहीं हुआ और भाव 1700 रुपए पर बरकरा रहा राजी की ही सेमी मंडी में इस दौरान गेहू के सौदों में 75 रुपए की नर्मी के साथ कारोबार हुआ यहां 28 अगस्त को गेहू का भाव रहा 1850 रुपए जो 27 अगस्त को 1925 रुपए था महराश्र की पूरे मंडी में बीते दो दिनों के दौरान शर्बती गेहू के भाव स्थिर रहे यहां शनिवार को धारा गेहू के भाव बिना किसी फेर बदल के 1720 रुपए पर बने रहे जबकि राजस्तान की लाल सोठ मंडी में गेहू के भाव में बढ़हत दर्ज की गई 27 अगस्त को यहां गेहू का भाव रहा 1900 रुपए 28 अगस्त को इसके सौदों में 15 रुपए की तेजी आई और भाव 1915 रुपए पर जा पहुँचा बाजार के जानकर निर्मल तीवारी हमाँ साथ जुड़े हैं आयों से में बात करते हैं निर्मल जी स्वागत है आपका मंडी खबर में जाना चाहेंगे आपसे कि किस तरह का असर रिकॉर्ड निर्याद का गेहूं के भाव पर पर सकता है क्या लगता है आपको किसानों के लिए आपकी तरफ से क्या सला रहे की किसानों के नजरिये से अगर देखें तो चुकि अभी ये तेजी अभी आई है थोड़ा बजार भाव बढ़ने लगा है और निंतम समस्ताओं मुली के इसका इसके उपर व्यापार करता हुआ नजर आएगा और महीने दो महीनी के अफ़जी में दोजार पचास के इतिस्ट और प्रतिक उन्टर के बजार भाव देखने को मिरते हैं उस समय थोड़ा बहुत मुनाफ़ा वसूली की जा सकती है थोड़ा बहुत जो भी स्टॉक है वो बेचा जा सकते हैं निर्मल जी लगातार हमाई साथ बने हुएं फिलहाल बढ़ते हैं बाकी की सुर्ख्यों की ओर बीते साल से ज्यादा रह सकते हैं जोआर की पैदावार बुआई बीते साल से पीछे चने की रिकॉर्ड उपज अनुमानित बढ़ा दलहन की बुआई का रखबा मोटे अनाज में शामिल जोआर की बुआई बीते साल से कुछ पीछे चल रही है हलाक इस साल घरेलू सर पर मोटे अनाज में शामिल जोआर की पैदावार 47 लाक्टन से ज्यादा होने का नुमान है जिसका असर कृषिय उपज मंडियों में जोआर के भाव पर पड़ सकता है पोशक अनाज को प्रोचसाहित करने के लिए दुनिया भर में कोशिशे हो रही है यही वज़ा है कि साल 2023 को अंतराष्ट्रिय पोशक अनाज वर्ष के रूप में मनाया जाएगा सन्युक्त राष्ट्र ने इसे मनाने का एलान भारत की पहल पर किया है 2023 के लिए भारत सरकार ने अभी से तयारियां शुरू करती है जल्द ही इस संबंध में अलग-अलग तरह के कारिक्रम भी आयोजित किये जाएंगे आज के समाने में हमारे देश में जवार आम तोर पर पशुचारी के रूप में इस्तमाल की जा रही है लेकिन हकीकत यह है कि जवार बहुत ही पौश्टिक अनाज है जो कुपोशण की समस्या से लड़ने में मददगार सावित हो सकता है भारत के अलावा चीन, अरब देशों, अफ्रीका और अमेरिका जैसे देशों में भी इसकी खेती की जाती है तिलहाल कृशियोपज मंडियों में शनिवार को जवार की आवक्सी मित रही भाव पर नजर डाले तो एगमार्टनेट के अनुसार करनाटा की लक्षमेश्वर मंडी में 28 अगस्त को सफेद ज्वार का भाव रहा 1379 रुपए जबकि महराश्ट की पुणे मंडी में इस दोरान ज्वार के सौदे 3950 रुपए पर हुए जहां तक उत्पादन की बात है तो इस पर पिछले साल से ज्यादा पैदावार हो सकती है क्रिशी मंत्राले की ओर से जारी चौथे अगरिम अनुमान के अनुसार 2020 के दोरान 47,80,000 तन ज्वार की उपज हो सकती है जबकि पिछले साल ये आंकडा 47,70,000 था वहीं बात ज्वार की बुआई की करे तो इस साल ज्वार का रखबा बीते साल के मुकामले पीछे चल रहा है क्रिशे मंत्राले की ओर से जारी ताजा आंकडों के अनुसार साल 2021 के 27 अगस्त तक चालू खरीफ सीज़द में ज्वार की बुआई 24,000 हेक्टेर घट कर 14,33,000 हेक्टेर में हो चुकी है जबकि बीते साल की समान अब्धी में वुआई कर रखबा 14,57,000 हेक्टेर रहा था बात करते हैं निर्मल दिवारी जी से लगाता हमाईसद बने हुए है निर्मल जी जुआर के बाजार पर आपकी क्या राए है कि आगे आने वाले समय के लिहाथ से मैं समझता हूं फिलाल बजार एक अभी दाइरे में ही वेपार करता हूँ नजर आएगा जी तो ऐसे मैं आप किसानों को क्या सरा देना चाहेंगे किसानों के नजरिये से अगर देखें तो जुआर की जो निंतम समझता है वो 278 रुपे है जो बीते साल के मुकाबले 118 रुपे के असमें असल सरकार में इजाफा किया है तो उस तर्च के अगर देखें तो मैं समझता हूँ जहां सहादा मात्रा में इसकी बुवाई करके चलें चुकि मोटे आनाच की खपद अगर आप साल दर साल देखें तो उसमें इजाफा देखने को मिल रहा सो मरुत्री बेशने को मिल रहे और फरकारी देंसी द्वारा कर मंडी से जहां आलू का भाव रहा 700 रुपए उत्तर प्रिदेश की अकबरपूर मंडी में भाव रहा 915 रुपए और राजी की लखीम पूर मंडी में भाव रहा 1085 रुपए सही भाव आवगुण मत्ता के निशार हैं आलू के बाद अब नजर नीम्बू के भाव पर केरल मंडी में नीम्बू का भाव रहा 2700 रुपए और हर्याना की गोहाना मंडी में भाव रहा 2500 रुपए सही भाव आवगुण मत्ता के निशार है फिलाल वक्त हुए चोड़ी से ब्रेक का ब्रेक के उस पार बात होगी अरंडी की आप बने रहें दूरदशन किसान के साथ दे AIC के संग मौसम की मार अब नहीं करेगी तंग दुक्सान की होगी पूरी भरपाई Agriculture Insurance Company of India Limited संपन्न भारत की पहचान बीमित फसल खुशाल के साथ ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं मंडी खबर बात करते हैं चना की इस साल देश में रभी चने की रिकॉर्ड उपज होने का अनुमान है क्रिशी मंत्राले की ओर से जारी चौथे अगरिम अनुमान के नुसार देश में चने की पैदावार 11.99 मिलियन टन के पार जा सकती है जिसका असर क्रिशी मंत्राले की ओर से 11 अगस्त को जारी चौथे अगरिम अनुमान के अनुसार इस साल देश में चने की रिकॉर्ड पैदावार 11.99 मिलियन टन होने का अनुमान है दलहन की पैदावार पर नजर डाले तो इस साल देश में दलहन की रिकॉर्ड पैदावार होने का अनुमान है क्रिशिमंत्राले की ओर से जारी चौथे अग्रिम अनुमान के अनुसार साल 2021 के दौरान देश में कुल दलहन की रिकॉर्ड पैदावार 25.72 मिलियन टन होने का अनुमान लगाया गया है जो बीते 5 सालों के मुकाबले 21.99 मिलियन टन है जो आसत पैदावार की तुलना में 3.73 मिलियन टन से जादा है वहीं बीते कुछ दिनों से पीछे चल रही दलहन की खेती में अब कुछ बड़ा दर्ज की गई है देश भर में खरीफ दलहनी फसलों में शामिल अरहर का रगबा जहां बीते साल के मुकाबले आगे चल रहा है वहीं मूंग और उड़त की बुआई में कुछ कमी आई है कृशी मंत्राले के साल 2021 के सताईस अगस तक के ले जारे ताजा आकडों के अनुसार चालू खरीफ सीजन में दलहनी फसलों की वुआई एक लाग हेक्टेर बढ़कर एक करोड़ 35,83,000 हेक्टेर में हो चुकी है जो बीते साल की समान अवधी के दौरान एक करोड़ 34,23,000 हेक्टेर रही थी फिलहाल इन दिनों जादतर कृशिवपज मंडियों में चने की आवक सामान है इसके हाजर भाव पर नज़र डाले तो एक माक नेट के नुसार करनाटा की लक्षमेश्वर मंडी में 27 अगस्त को चने का भाव रहा 4,238 रुपाई 28 अगस्त को इसके भाव में 35 रुपाई की तेजी आई और भाव जा पहुँचा 4,273 रुपाई महराश्ची के पुणे मंडी में बीते दो दिनों के दोरान चने के भाव स्थिर रहे यहां 27 और 28 अगस्त को चना बेना किसी उतार चड़ाव के 6,150 रुपाई पर भिका राजिस्थान की बारा मंडी में इस दोरान चने के सौदों में 45 रुपाई की नर्मी के साथ कारुबार हुआ 28 अगस्त को यहां चने का भाव रहा 4,930 रुपाई जो 27 अगस्त को 4,975 रुपाई था जबकि राजिय की ही गोलुवाला मंडी में 27 अगस्त को चने का भाव था 51 रुपाई 28 अगस्त को इसकी सौदे 150 रुपाई उच्छल कर 5,250 रुपाई पर हुए इसी तरह उत्तरप्रदेश की गोरकपुर मंडी में देसी चने के भाव में उठाव दर्च किया गया यहां 28 अगस्त को देसी चना 25 रुपाई मस्बूत होकर 5,525 रुपाई पर विका उत्तरप्रदेश की दूसरी मंडियों में चने के भाव की बात करें तो आगरा मंडी में चने का भाव रहा 5,520 रुपाई चौवेपुर मंडी में भाव रहा 5,200 रुपाई लखीमपुर मंडी में देसी चना 5,440 रुपाई पर विका जबकि राजे की ही बलिया मंडी में इस दौरान देसी चने के सौधे 5,675 रुपाई पर हुए एक बार फिर रुक करते हैं बाजार के जानकार निर्मल टिवारी के ओर निर्मल जी क्या कहना चाहेंगे आप चणे की रिकॉड उपच को किस तरीके से आप देख रहें और भाव पर इसका किस तरह का प्रभाव हो सकता है क्या सिति रह सकती है मौजिता समय पर अगर देखें तो दल्धन बाजार इस साल लगबख शुरुवाती दौर से ही थोड़ा सा तेजी की तरफ रुख करता हुआ नजर आया चाना उसमें बाकी डालों के मुकाबले थोड़ा सा पीछे रहा चाना के बाजार भाओ के लिहाज से अगर देखें तो देखने को भी मिला है कि मिलो द्वारा खरीदारी की जा रही है उसके चलते मैं समझता हूं छोटी अवदी में चैने के बाजार भाओं में थोड़ा सा तीजी का भुख देखनी को मुल सकता है जी तो ऐसे में आप किसानों को क्या सलाह देना चाहेंगे किसानों के नजरिय करीदारी की जाए तो अपना स्टाप गावन सोपर पर प्रते कुंटर के अनस्पी के तर्ष्वे देखवाली करके चलें और बड़े किसानों को मेरी सलाह होगी अभी छोटी अवदी में जोटी में बादार फॉवासा तेजी देखने को मिल सकती है उसका फायदा उठाए उपर इस थार पर अगर देखें तो पैटालिस्टों से फैटालिस्टों और तो प्रते कुंटर की वजार देखने को मिल सकते हैं महीने दो महीनी के अवदी में ना समस्ता हो चिद्वाव होंगे दिखवाली करके चलने के लिए तो अभी हमने बात की चने पर निर्मल जी आप बने रहें आगे हम अन्य जीनसों पर भी आपसे राय लेगी लेकिन फिलाल अब बाद कर लेते हैं भिंडी की देखते हैं देश की विभिन मंडियों में कैसे रहे भिंडी के भाव गुजरात की राजकोट मंडी में भिंडी का भाव रहा 7 सर रपै हिमाचल प्रदेश की कांगरा मंडी में भाव रहा 1350 सर रपै राजस्थान के जालोर मंडी में भाव रहा 900 सर रपै और राजस्थान की जालो और मंडी में भाव रहा 2300 रुपए सही भाव आवगुरुमत्ता के नुशार है बढ़ते हैं इस साल देश में चालू खरीफ सीजन में तिलहनी फसलों में शामिल मुंग फली, सोयाबीन, तिल, अरंडी और सूरज मुखी की बुआई शुरू हो चुकी है कुल तिलहनी फसलों का रखबा बीते साल से 2,00,000 हेक्टर ज्यादा पीछे चल रहा है अरंडी की खेती की बात करें तो अरंडी की बुआई के रखबे में बीते साल की मुकाबले कुछ कमी आई है कृशी मंत्राले के साल 2021 के 27 अगस्त के लिए जारी ताजा आंकडो के नुसार देश में अरंडी की बुआई का रखबा 50,000 हेक्टर से ज्यादा पीछे चल रहा है साल 2021 के चालू खरीफ सीजन में अरंडी की बुआई 5,14,000 हेक्टर में हो चुकी है जबकि 23 साल की समान अवधी के दौरान बुआई का रखबा 5,66,000 हेक्टर रहा था फिलहाल कृषियों पच मंडियों में शनिवार को अरंडी की आवक खासी सुस्त रही इकका दुखका मंडियों में ही अरंडी की बिकवाली हुई हाजिर भाव की बात करें तो एक माकनेट के नुसार गुजरात की सेमी मंडी में शनिवार कॉरंडी बीच का भाव रहा 5925 सुपए वह साल 2020-21 के दौरान देश में तिलहनी फसलों के जिकॉर्ट पैदावार होने का नुमान है इस साल के लिए जारी चोथे अग्रिम अनुमान के नुसार घरेलू स्तर पर तिलहनी फसलों की पैदावार 36.1 मिलियन टन होने का नुमान है जो पिछले साल के मुकाबले 2.88 मिलियन टन ज्यादा है इसके अलावा साल 2020 के दावरान तिलहनी फसलों की पैदावार 30.55 मिलियन टन जो औस तिलहनी फसलों की उपज के मुकाबले 5.56 मिलियन टन ज्यादा है एक बार फिर से बात करते हैं निर्मल तिवारि जिसने निर्मल जी आपसे जाना चाहें के आरेंडे के भाव के बारे में क्या सिती रह सकती है और अर अर तो ऐसे में किसानों के लिए आपकी तरफ से क्या सवाव हैं उच्छे वाव हैं विक्वाली करके चले चोटी अब्धी पर नंबी अब्धी का अगर नजरिया लेके चलते हैं तो उस समय थोगा सब्सक्राइब तो वहां पर अपना जो भी उनके स्टॉक है उसको बेचने तो यदे बाजार के जानका निर्मल तिवारी जी जिन्होंने भी आरंडी के वारे में हमें बताया और हमारी किसान उनकी तरफ से जो सलाह दी जा रही है जरूर उन पर विचार करें इसे के साथ ही फिलाल वक्त एक का पास और लहसुन का हाल आप बने रहे हमारे साथ देखते रहे हैं मंडी खबर चोटा सा ब्रेक क्रुष्ण भक्ति के रस्में भाव विभोर होने के लिए लेकर आ रहे हैं अनोखी मैफिल ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है और इस भाग में बात करेंगे कपास की इन दिनों देश में कपास की खेती चल रही है पिशल साल की मुकाबले इस साल कपास की बुआई का रखबा दस लाख हेक्टर पीछे चल रहा है क्रिशी मंत्राले की ओर से ज्वारी ताजा आंकडों के नुसार साल 2021 के 27 अगस तक देश भर में एक करोड 17 लाख 42 हजार हेक्टर में कपास की खेती की जा चुकी है जब की साल 2020 के समान अवधी के दौरान बुआई का रखबा एक करोड 28 लाख 41 हजार हेक्टर रहा था फिलहाल क्रिशी उपज मंडियों में शनिवार को कपास की आवक खास से सूत रही गिनी चुनी मंडियों में ही कपास बिक्वाली के लिए पहुची कपास की उपच पर नज़र डाले तो इस साल देश से होने वाला कपास का उतपादन 35.38 मिलियन गांठे प्रती 170 किलो की गांठे अनुमानित है जो औसित कपास उतपादन की तुलुना में 3.49 मिलियन गांठे अधिक है आए एक बार फिर से बात करते हैं बाजार के जानका निर्मल तिवारी जैसे निर्मल जी कपास के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे किस तरह किस्तितिया बन सकते हैं आगे कपास के बाजार में एक तरफा तेजी के बाद अब उपरी इस तरो पे मुनाफ़ा वसुली देशने को मिल रही है इस वर्ट अगर बाजार पे नज़र डालें तो कावरोबारियों दवारा इस वर्ट खरीदारी नहीं जी जा रही है और दूसरी और बंडियों में जो आवक है उसमें भी पहले के मुकाबले इजाफा देखने को मिलाएं तो उसके चलते उपर इस तरफे बाजार भाव थोड़ा थम गए हैं या थोड़ा सा बून में हलका दबाव देखने को मिल रहा है आगे आने वाले समय के लिहाद से अगर देखें तो मैं समझता हूँ अभी मौजिदास कर पे थम जाएगा या थोड़ा गरावत देखने को मिल सकती है जी तो किसानों के लिए क्या टिप्स है आपकी तरफ से क्या सरा देना चाहेंगे उन्हें किसानों के नजरीय से अगर देखें तो मैं समस्कां इस साल अच्छी तीवी देखने को मिली खास्थ और से पिछले दो महिने को मिली है मौजिदास तर प्सक्त मुनाफ़ा वसूली करके चलना चाहिए तो अभी हमने निर्मल जी से बात की कपास पर फिलाल अब नज़र डालते हैं देश की अलग-अलग मंडियों में कैसे रहें लौकी की भाव गुजरात की राजकोट मंडी में लौकी का भाव रहा 275 रुपए उत्तर प्रदेश की अकबरपुर मंडी में भाव रहा एक हजार पचास रुपए और राजकी अकबरपुर मंडी में भाव रहा 1740 रुपए से भाव आवगुर्वत्ता की रुपए हैं और आखिर में बात करते हैं लहसुन की लहसुन की पैदावार में खासी बढ़हत का अन्मान जताय जा रहा है क्रिशी मंत्राले के बागवानी फसलों के लिए इस साल के लिए जारी पहले आंकलन के अनुसार लहसुन की पैदावार साल 2020 में 97,000 टन बढ़कर 30,70,000 हो सकती है जबकि बीते साल की समान अर्धी के दोरान याकडा 29,10,000 टन का रहा था फिलहाल क्रिशी उपज मंडियों में लहसुन की आवक सामानी है इसके हाजिर भाव की पात करें तो एक मार्क नटके अनुसार शनिवार को हिमाचल प्रदेश की कांगरा मंडी में लहसुन का भाव रहा 9,500 रुपए राजस्थान के जौलोर मंडी में भाव रहा 7,500 रुपए उत्तर प्रदेश की लखेम पूर मंडी में लहसुन 6,440 रुपए पर भी की जबकि राज्य की अकबर पूर मंडी में इस दौरान देशी लहसुन के सौदे 6,380 रुपए पर हुए लहसुन के निर्यात पर नज़र डाले तो साल 2020-21 के दौरान देश से लहसुन का निर्यात बीते साल की मुकाबले घटा है भारती मसाला बोर्ड की ओर से जारी ताज़ा आंकडो के निसार साल 2020-21 के दौरान लहसुन का कुल निर्यात 4,330 तन घटकर में 17,950 तन का हो पाया जबकि बीते साल इस दौरान लहसुन का निर्यात 22,280 तन का हुआ था निर्मल जी से बात करते हैं निर्मल जी अभी हमने बताया कि लहसुन की सिती क्या है निर्यात की सिती क्या है आपको क्या लगता है इससे भाव में क्या सर पड़ेगा क्या आगे किसानों को बहतर भाव मिल सकते हैं या फिर भाव नरम रहेंगे क्या लगता है बीते साल के मुकाबले इस साल लहसुन का बाजार थोगा सफस्थ नजर आ रहा है और इस वक्त अगर बाजार की बात कर रहे हैं प्रमुक मंडियों के अगर बात करते हैं तो लगबर सप्ता से सो और प्रतिक उंटल के असपास लहसुन के बाजार भाव देखने को मिल रहा है तो ऐसे में किसानों के लिए क्या सलाह है क्या योजना बनाए वो अपने निर्मल जी से अभी हमने बात की लहसुन पर निर्मल जी हमाई साथ जुड़ने के लिए और कृशी जिन्सों पर इतने अहम जानकाय साजा करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद इसे के साथ है आज के मंडे खबर में बस इतना ही उम्मीद है कि किसानों को अपने उपच का सही भाव लेने में मंडे खबर से मदद मिल रही होगी आप इस QR कोड को स्कैन करके डीडी किसान की यूट्यूब चैनल पर भी इस कारिक्रम को देख सकते हैं फिलहाल यहां लेंगे आप से विदा लेकिन आप बने रहें दूर्दशन किसान के साथ नमस्कार आप सकते हैं